अरे बच्चों, तुम लोग आ गए, अच्छा हुआ आ गए, मेरी बहुत तबीयत खराब है।
हाँ तो बुड्ढे निकल ले अब, तेरा टाइम हो गया ऊपर जाने का। अभी तक इतना बुढ़ा हो गया है, जाता नहीं है।
सरिता, ये तुम क्या बोल रही हो? ये मेरे पिताजी हैं, भले बुजुर्ग हो गए, ऐसे मत बोलो।
बोलने दे बेटा, मॉडर्न बहू लाएगा तो यही सब बोलेगी। आज मेरी बीबी होती तो तेरी जुबान ना खुलती बहू।
बुढ़ऊ बिस्तरे पे पड़े हो, छड़ी लेके, छड़ी लेके जाओगे क्या भगवान के यहाँ? छड़ी तो कम से कम रख देते। जैसे बुढ़िया ऊपर चली गई वैसे तुम भी जल्दी से जाओ, छुट्टी मेरे ले मुझे।
मैं मैं अभी नहीं मरने वाला, मैं तो अभी पचास साल जीऊंगा। तू मर जा, तेरा खानदान मर जाए, मैं क्यों मर जाऊं?
तुम कभी नहीं सुधरोगे, मरने हो की उम्र हो गई है फिर भी अभी पचास साल जिएंगे।
और क्या, अभी तो मुझे घर लेना है, एक प्लाट लेना है, सब कुछ लेना है, मैं नहीं मरूंगा अभी।
अरे बस करो तुम दोनों लड़ाई झगड़े, हम पापा को देखने आए हैं, तुम तो पापा से लड़ाई ही करने लगी हो। पिताजी कैसी है आपकी तबीयत?
ठीक है बेटा, पर कुछ खाया नहीं जा रहा है, मुझे ला के कुछ खिला देता तो ठीक रहता। और डॉक्टर से बोल मुझे बार बार सुई न लगाएं, मुझे बहुत दर्द होता है।
अरे बुढ़े, सुई नहीं लगेगी तो तू ठीक कैसे होगा? हैं, अभी कह रहा है मैं पचास साल जीऊंगा। ये डॉक्टर हैं, तुम नहीं डॉक्टर हो।
चिंता मत करिए पिताजी, आप जल्दी ठीक हो जाओगे। पर आपकी तबीयत खराब कैसे हुई? जैसे ही हम दोनों ने सुना उतनी दूर से भागी भागे आए, रास्ते में हमारी गाड़ी भी खराब हो गई, फिर भी हम दोनों आए पर लेट आ गए।
मैं कह रही थी आपसे अभी बुढ़ा पचास साल जिएगा, मत चलो, पर मेरे को तुम्हारी वजह से टैक्सी में घिस घिसाते हुए लेके आए हैं। मेरे ऐसे भी दिन नहीं आए कि मैं टैक्सी में घूमूं। मेरे पिता ने गाड़ी लेके दिया है, उसमें पेट्रोल डलवाने का भी वो नहीं है, टैक्सी में लेके आते हैं।
अच्छा वो सब छोड़ो, पिताजी आप बताइए आपकी तबीयत कैसे खराब हुई?
का बताए बाबू, हम तो रोटी खाएं, हमार दांत टूट गवा है पहले, फिर उसके बाद मेरे को तो खाना ही नहीं खाया जा रहा था। खाना ना खाने की वजह से मेरे पेट में कुछ गया नहीं, इसलिए मेरी तबीयत और बिगड़ गई। अरे बेटा मैं क्या करूं। फिर जा रहा था मार्केट सब्जी लेने, एक गाड़ी वाला आया पीछे से ठोक दिया। मुझे कमजोरी की वजह से कुछ दिखाई भी नहीं दे रहा था। मैं क्या करूं बेटा।
आप परेशान मत होइए पिताजी, मैं जल्द ही कुछ करता हूँ और आपको अपने पास लेके चलता हूँ।
ना बाबा ना, इस बुड्ढे को मैं नहीं लेके जाना। मेरे घर में इतनी जगह नहीं है कि मैं इनको वहाँ रखूँ, कहीं मर मरा गए फिर क्या होगा?
ऐसे मत बोलो, हम लेके चलेंगे, सेवा करेंगे, ठीक हो जाएंगे बापूजी।
इसीलिए कहता हूँ मॉडर्न बीबी मत ला, मेरी तूने एक नहीं सुनी। ऐसी मुँह छुट बीबी ले आया है, हमेशा मेरे मरने का ही इंतजार करती रहती है।
नहीं नहीं, फिर कहीं से ढूंढ लाते अनपढ़ गवार, फिर तुम्हारी अच्छे से सेवा करती। मैं तो नहीं लेके जाने वाली इन्हें अपने घर, यहीं सड़ो तुम हॉस्पिटल में ही, मैं जा रही हूँ।
कहाँ जा रही हो? रुको, हमें पापा को अभी खाना खिलाना है।
तो इस बुढ़े से बोलो अपनी ज़ुबान पे कंट्रोल करे, तभी मैं यहाँ रुक सकती हूँ।
हे भगवान, मेरी तबीयत जल्दी ठीक कर दे, मैं जल्दी से कमाने खाने लायक हो जाऊं। इस मुँह छुट बहू की तो मैं क्या ही कहूँ।
आप ऐसे क्यों बोल रहे हैं पिताजी? आप थोड़ी कमाएंगे, आप बुजुर्ग हो गए हैं, हम लोग किस लिए बैठे हुए हैं।
हाँ हाँ, सारा कमाई इन्हीं को दे देना, इन्हीं की दवाई में लगा देना। हमारे तो बच्चे हैं नहीं हैं कि हम अपने बच्चों के लिए कुछ बचाएंगे। चुपचाप मेरे साथ वापस चलो।
आप परेशान मत होइए पापा जी, मैं आपका ख्याल रखूंगा। आपकी वजह से तो मैं इतनी दूर से आया हूँ अपने बच्चों को छोड़ के। अब मैं चलता हूँ, बच्चे मेरा इंतज़ार कर रहे होंगे, तो मैडम को छोड़ के फिर शाम को आता हूँ, आपको लेकर फिर घर चलता हूँ। अभी बच्चों का टाइम हो गया स्कूल से आने का। ओके पिताजी।
ठीक है मेरा प्यारा बच्चा, एक तू ही तो है मेरा सहारा। ये मुँह छुट बीबी लेके आया है, ले जा इसको यहाँ से। शाम को तू अकेले ही आई, ठीक है? बाय बेटा।